नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल hospital naukri पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में एक नए टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं जो कि है behaviour change communication skills and other soft skills. दोस्तों ये टॉपिक है जो आपको आमतौर पर सी एच ओ एग्जाम में देखने को मिलता है, जिससे एम सी क्यूज़ आते हैं। इसके अलावा अदर जो दोस्तों Nursing Entrance Exam है वहाँ पर भी आपको ये टॉपिक देखने को मिल जाता है। स्पेशली अगर आप बात करें कम्युनिकेशन स्किल या फिर सॉफ्ट स्किल की, इवन बिहेवियर चेंज भी दोस्तों कहीं ना कहीं नर्सिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जहाँ से एम सी क्यूज़ आपको देखने को मिलते हैं। तो अगर आप दोस्तों प्रिपेयर कर रहे हैं सी एच ओ के लिए या अदर Nursing Entrance Exam के लिए जहाँ पर बिहेवियर के बारे में आपको पढ़ना है या फिर कम्युनिकेशन स्किल्स को आपको प्रिपेयर करना है, तो आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में दोस्तों हम इन सभी टॉपिक को कवर करने वाले हैं। इन केस दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, then do subscribe to the channel, जिससे कि दोस्तों आपसे हमारी आने वाली वीडियोस भी मिलती रहें और आप जुड़े रहें हमारे चैनल hospital naukri के साथ। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि आज के हमारे टॉपिक में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है वो इन्फॉर्मेशन जैसे आप, जैसे कि हम ऑलरेडी बता चुके हैं दोस्तों, इन्फॉर्मे-, आ, इंपॉर्टेंट होने वाला है सी एच ओ के लिए, अदर Nursing Entrance Exam के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम वीडियो कंटेंट की बात करें, यानी कि क्या-क्या इस वीडियो में हम कवर करेंगे, तो communication, type of communication, level of communication क्या होते हैं, बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन, उसके अलावा थेराप्यूटिक कम्युनिकेशन टेक्निक क्या होती हैं जो कि नर्सेज को पता होनी चाहिए, ह्यूमन बिहेवियर कैसा होता है, फैक्टर्स क्या होते हैं जो ह्यूमन बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं, हेल्थ बिलीफ मॉडल क्या होता है, इसके अलावा दोस्तों सॉफ्ट स्किल और कुछ अदर टॉपिक भी दोस्तों हम कवर करेंगे आज के हमारे इस वीडियो में। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो की और एक एक टॉपिक को दोस्तों स्टेप बाय स्टेप फिर उनको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जानते हैं कम्युनिकेशन क्या होता है। तो ऑलरेडी दोस्तों आपने कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन पढ़ रखा होगा at some level of your academics. तो दोस्तों अगर सबसे पहले हम कम्युनिकेशन की बात करें तो ये एक्सचेंज होता है आइडियाज़ का, फीलिंग्स का या फिर इंफॉर्मेशन का। यानी जब आप अपने आइडियाज़ को, फीलिंग्स को या इंफॉर्मेशन को किसी के साथ में शेयर करते हैं या उनकी इंफॉर्मेशन को आप गैदर करते हैं, कलेक्ट करते हैं, तो वो एक कम्युनिकेशन हो जाता है। गुड कम्युनिकेशन क्या करता है दोस्तों, वो चेंजेस लेकर आता है एक पर्सन में डिज़ायर्ड डायरेक्शन के साथ में, जहाँ पर दोस्तों कुछ और भी चीज़ें शामिल हो सकती हैं, जैसे कि कॉग्निटिव लेवल जिसको आप नॉलेज बोलते हैं, कनेक्टिव लेवल जिसको आप प्रैक्टिस या स्किल बोलते हैं, ठीक है, स्किल साइकोमीटर आप इसे बोल सकते हैं, और उसके अलावा अफेक्टिव लेवल जो कि एटीट्यूड होता है। तो कम्युनिकेशन का गोल क्या होता है दोस्तों, चेंजेस लाना होता है एक पर्सन के अंदर। वो चेंजेस नॉलेज से हो सकते हैं, किसी स्किल के हो सकते हैं उसको प्रैक्टिस करके, या फिर वो एटीट्यूड के चेंजेस भी हो सकते हैं, यानी व्यक्ति का एटीट्यूड बदल जाता है कम्युनिकेट करने के बाद। तो ये दोस्तों चेंजेस जो हैं वो कहीं ना कहीं लाने का पर्पस होता है कम्युनिकेशन को यहाँ पर इफेक्टिवली यूज़ करने का।
आगे दोस्तों अगर हम बात करें कम्युनिकेशन प्रोसेस क्या होता है, तो दोस्तों प्रोसेस बहुत ही सिंपल होता है। यहाँ पर दो यहाँ पर लोगों का रिक्वायरमेंट होता है मिनिमम। यहाँ पर हम इसको समझने की बात करें, एक होता है सेंडर, दूसरा होता है रिसीवर। सेंडर एक मैसेज को भेजता है जो कि एनकोड होता है, मैसेज आगे पहुँच के डिकोड होता है जिसे बाद में रिसीवर समझता है। तो दोस्तों एक प्रोसेस होता है कम्युनिकेशन प्रोसेस जिसको हम बोलते हैं, यानी कि एक मैसेज मैंने भेजा, वो मैसेज आप तक पहुंचता है, वो डिकोड होता है, फिर आप उसको समझते हैं, ठीक है, या फिर उसको अंडरस्टैंड करते हैं, that is receiver, ठीक है। आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन की, यानी कम्युनिकेशन कितने तरीके का होता है। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें one way versus two way communication की, तो वन वे कम्युनिकेशन को दोस्तों डायडेक्टिक कम्युनिकेशन भी बोला जाता है। डायडेक्टिक से हमारा मतलब है ऐसा कम्युनिकेशन जो कि एक लेक्चर के फॉर्म में हो, टीवी शो के फॉर्म में हो, रेडियो शो के फॉर्म में हो, न्यूज़पेपर के फॉर्म में हो, ठीक है। तो ये क्या है, वन वे कम्युनिकेशन है जिसको हम डायडेक्टिक कम्युनिकेशन बोलते हैं। वन वे कम्युनिकेशन इसलिए बोला जाता है क्योंकि सिर्फ आप यहाँ पर इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहे होते हैं, आप इंफॉर्मेशन को दे नहीं रहे होते हैं। यानी कि न्यूज़पेपर जो है दोस्तों वो आपकी इन्फॉर्मेशन को नहीं ले रहा होता है, सिर्फ आप न्यूज़पेपर से, रेडियो से या फिर टीवी से इन्फॉर्मेशन को ले रहे होते हैं। वहीं दोस्तों टू वे कम्युनिकेशन होता है सोक्रेटिक कम्युनिकेशन, जो कि जनरली you know लोग यूज़ करते हैं, यूज़ किया जाता है टू कम्युनिकेट। तो ये किस फॉर्म में होता है, ये लेक्चर कम डिस्कशन की फॉर्म में हो सकता है, पैनल डिस्कशन की फॉर्म में हो सकता है, या फिर जनरल जो डिस्कशन दोस्तों हम करते हैं आमतौर पर, तो वो भी दोस्तों आपका टू वे कम्युनिकेशन में आ जाता है। इसको सोक्रेटिक कम्युनिकेशन भी बोला जाता है। तो ये हो गया दोस्तों one way of communication. Second way of communication की बात करें तो वो होता है verbal versus non verbal. Verbal होता है दोस्तों जब आप बोलकर या लिखकर किसी से बात करते हैं, चाहे वो आप टेक्स्ट के फॉर्म में करें, वो बोलने के फॉर्म में करें, चैट के फॉर्म में करें, लेटर के फॉर्म में करें, वो आपका वर्बल कम्युनिकेशन हो जाता है। नॉन वर्बल की दोस्तों अगर हम बात करें तो वो आपका हो जाता है दोस्तों फेशियल एक्सप्रेशन, जेस्चर और पोस्चर, यानी कि आप वर्ड्स का यूज़ यहाँ पर किसी भी फॉर्म में नहीं करते हैं, आप सिर्फ अपने फेशियल एक्सप्रेशन का यूज़ करते हैं, जेस्चर यानी हैंड मूवमेंट का यूज़ करते हैं, आ, हाथों का यूज़ करते हैं या बॉडी का यूज़ करते हैं, पोस्चर यानी बॉडी का आप यूज़ करके किसी को कम्युनिकेट करते हैं, तो वो आ जाता है आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। यानी कि अगर आपने किसी से पूछा आ रहे हो, आपने सिर्फ अपना हाथ दूर से दिखा दिया, that means आपने उसे बोल दिया कि मैं नहीं आ रहा हूँ, it means आपने उसको कम्युनिकेट कर दिया बिना बोले। So that is non verbal communication. तो दो तरीके का कम्युनिकेशन ये आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों होता है आपका फॉर्मल वर्सेस इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। अब ये क्या होता है दोस्तों, फॉर्मल कम्युनिकेशन एक ऑफिशियल कम्युनिकेशन होता है जहाँ पर बाउंड्रीज होती हैं, यानी कि आप बाध्य होते हैं कुछ भी बोलने के लिए या कुछ भी ना बोलने के लिए। फॉर एग्जाम्पल आप एक ऑफिस में जॉब करते हैं तो दोस्तों आपको अपनी बाउंड्रीज में रहकर या अपनी लिमिटेशन में रहकर दोस्तों कम्युनिकेट करना होता है, यानी कि आपका जो सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स होता है या सिलेक्शन ऑफ सेंटेंस होता है वो बहुत ही स्पेसिफिक होता है, बहुत ही you know आप उसको बोल सकते हैं स्पेसिफिक आप उसको बोल सकते हैं या फिर एक सेंटर्ड होता है वो, ठीक है। वहाँ पर आप कुछ भी नहीं बोल सकते। फॉर एग्जांपल अगर आप अपने बॉस से बोल रहे हैं तो आपको बहुत स्पेसिफिकली अपने वर्ड को पिक करना होता है, चूज़ करना होता है, क्योंकि आप बॉस के सामने कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, कुछ भी वर्ड का यूज़ आप नहीं कर सकते हैं। इसका ऑपोजिट हो जाता है informal communication which is at home या घर पर जब आप रहते हैं या फिर जनरली आप अपने दोस्तों से बात कर रहे हो तो बात कर रहे होते हैं, that is informal communication, जहाँ पर बाउंड्रीज नहीं होती हैं, ठीक है। आप बाउंड नहीं होते हैं, आप अपने वर्ड का सिलेक्शन अपनी मर्जी से कर सकते हैं, because कहीं ना कहीं आपको पता है कि वो आपकी बात का माइंड नहीं करेंगे या आपको किस तरीके से जज नहीं करेंगे। So that is informal communication. ऐसे ही आ जाता है दोस्तों horizontal versus vertical communication. Horizontal communication दो लोगों के बीच में या ज़्यादा लोगों के बीच में हो सकता है जो कि सेम लेवल पर काम कर रहे हों या उनका जो दोस्तों you know level of authority हो या लेवल ऑफ वर्किंग हो ऑलमोस्ट सेम हो, ठीक है। Level of working in the sense दोस्तों हम बात कर रहे हैं कि वो एक ही you know level के हों या आप बोल सकते हैं एक ही पोजीशन पर जॉब कर रहे हो, तो वो हो जाता है आपका हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। वर्टिकल कम्युनिकेशन दो तरीके का हो सकता है, first is upward communication and second is downward. Upward क्या होता है दोस्तों, आप अपने सीनियर से कम्युनिकेट करते हैं जब, तो वो किस फॉर्म में होता है, वो आपका रिक्वेस्ट के फॉर्म में हो सकता है या फिर वो रिपोर्ट के फॉर्म में हो सकता है, ठीक है। आप उनसे कुछ पूछने गए या फिर आप उनको रिपोर्ट करने गए, that is आपका अपवर्ड कम्युनिकेशन। डाउनवर्ड हो जाता है जब आप अपने जूनियर से, आप अपने सबॉर्डिनेट से you know communicate करते हैं, तो आप क्या करते हैं, उनको इन्फॉर्म करते हैं या फिर उनको इंस्ट्रक्ट करते हैं, उनको कमांड देते हैं या फिर उन्हें आप सुपरवाइज करते हैं, आप उन्हें बताते हैं कि उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है। सो वो हो जाता है आपका डाउनवर्ड कम्युनिकेशन। तो ये भी एक फॉर्म हो गया दोस्तों, कम्युनिकेशन का टाइप हो गया, one is horizontal versus vertical communication. अब बात करते हैं दोस्तों लेवल्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी कम्युनिकेशन किन किन लेवल्स पर हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, जहां पर आप खुद से कम्युनिकेट करते हैं, वहां पर कोई और आपके अलावा नहीं होता है। जैसे आपने कुछ लोगों को देखा होगा, कुछ लोग शीशे में देख के बात करते हैं, कुछ लोग खुद से बात करते हैं, उनके होंठ चलते रहते हैं। So that is intrapersonal communication, आप खुद से ही क्वेश्चन करते हैं, खुद को ही आप आंसर करते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक एग्जाम्पल भी है, एक pregnant female rehearses in her mind about delivery, ठीक है, यानी कि वो माइंड में अपने रिहर्स कर रही होती है कि डिलीवरी के टाइम पर क्या हो रहा होगा या क्या नहीं होगा। ऐसी दोस्तों सेकंड जो है वो है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में होता है एक फॉर्मल सेटअप में, ठीक है। Formal setup in the sense जहाँ पर आपका सिलेक्शन ऑफ वर्ड जो है बहुत ज़्यादा मैटर करता है, आप कुछ भी नहीं बोल सकते हैं उल्टा सीधा, आपको बहुत स्पेसिफिक होना होता है अपने सेंटेंसेस को लेके या चॉइस ऑफ वर्ड को लेके। जैसे एग्जाम्पल एक स्टूडेंट और टीचर जो है वो अगर डिस्कस कर रहे हैं एक प्रोजेक्ट को, so that is interpersonal communication. या फिर ऑफिस में आप अपने बॉस से, अपने सीनियर से कुछ डिस्कस कर रहे हैं किसी फ्यूचर इवेंट को लेके, फ्यूचर प्रोजेक्ट को लेके, तो that is also interpersonal communication. Small group communication क्या होता है? एक मीटिंग हो गया, एक प्रेजेंटेशन हो गया, या फिर कुछ डिस्कशन हो रहा है एक रूम में ऑफिस के, या फिर you know किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर, सो वो हो जाता है आपका small group communication. One to group communication क्या होता है? जहाँ पर एक व्यक्ति औरों के साथ में कम्युनिकेट कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल टीचर, लेक्चरर हो गए, या मिनिस्टर्स होते हैं अक्सर दोस्तों जो एड्रेस करते हैं जनता को या मास को, तो वो भी क्या हो जाता है, वन वे कम्युनिकेशन या वन टू ग्रुप कम्युनिकेशन आप इसे बोल सकते हैं, जहाँ पर एक व्यक्ति बोल रहा होता है, बाकी जो है उसको रिसीव कर रहे होते हैं या उसको सुन रहे होते हैं, that is one to group communication. Mass communication almost same ही हो जाएगा। यहाँ पर आप क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को आप ट्रांसमिट करते हैं, लेकिन यहाँ पर आप बहुत लोगों को ट्रांसमिट करते हैं। ये ऑलमोस्ट आपका दोस्तों अगर आप देखें तो वन टू ग्रुप कम्युनिकेशन का ही एक पार्ट है, लेकिन क्योंकि ग्रुप में इतने लोग नहीं होते हैं जितने कि एक मास में होते हैं, मास इन द सेंस जनता या पब्लिक को आप बोल सकते हैं, तो पब्लिकली दोस्तों जब आप बहुत बड़े एक you know audience को आप एड्रेस कर रहे होते हो तो वो हो जाता है आपका मास कम्युनिकेशन, जहाँ पर हज़ारों लाखों की you know संख्या में नंबर में लोग होते हैं और वो आपको सुन रहे होते हैं, चाहे वो कैसे भी सुन रहे हो, वो आपको रेडियो की फॉर्म में सुन रहे हो, न्यूज़पेपर की फॉर्म में पढ़ रहे हो, सोशल मीडिया से आपसे वो कनेक्ट हो रहे हों, ठीक है, या हो सकता है पब्लिकली जैसे हम देखते हैं मिनिस्टर्स को एड्रेस करते हुए, या फिर हो सकता है वो इस फॉर्म में आपसे you know communicate कर रहे हो, बट वो आपका मास कम्युनिकेशन हो जाता है। ट्रांसपर्सनल कम्युनिकेशन क्या होता है दोस्तों, ऐसा इंटरेक्शन होता है जो कि एक स्पिरिचुअल जगह पर होता है, यानी किसी मंदिर में आप किसी से बात कर रहे हैं, या मस्जिद में हैं, या फिर आप चर्च में हैं और किसी से डिस्कशन कर रहे हो या बातचीत कर रहे हो आ, उस टॉपिक को लेकर, या फिर किसी और पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर आप कर रहे हो, तो वो हो जाता है आपका ट्रांसपर्सनल कम्युनिकेशन, ठीक है। मेटा कम्युनिकेशन दोस्तों, मेटा कम्युनिकेशन में एक इन्फॉर्मेशन ली जाती है और उसको समझाया जाता है दूसरे व्यक्ति को, ठीक है। हो सकता है वो सच हो या हो सकता है वो झूठ हो, तो वो डिपेंड करता है, लेकिन जब एक इन्फॉर्मेशन को किसी को आ, समझाया जाता है, उनको अंडरस्टैंड कराया जाता है कि इस इन्फॉर्मेशन का क्या मतलब है, इसका क्या मीनिंग है, तो वो हो जाता है meta communication. It is all about interpreting. जब आप इंटरप्रेट करते हैं किसी चीज़ को, चाहे आप पढ़कर बता रहे हों या आप उसको ट्रांसलेट करके बता रहे हों, तो वो आपका मेटा कम्युनिकेशन हो जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों क्या-क्या बैरियर्स आते हैं कम्युनिकेशन में, यानी क्या-क्या दोस्तों वो प्रॉब्लम्स हैं जो कि कम्युनिकेट करते हुए आपको फेस करनी पड़ सकती हैं या आमतौर पर दोस्तों करनी पड़ती हैं। तो सबसे पहला होता है फिजिकल बैरियर, जो कि उसमें आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर कोई व्यक्ति सुन नहीं सकता है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, या कोई व्यक्ति बोल नहीं सकता है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, that is physical barrier. Environmental barrier क्या होता है दोस्तों, एनवायरनमेंट में बहुत ज़्यादा you know शोर है, वहाँ स्मेल बहुत ज़्यादा ख़राब है, प्राइवेसी नहीं है, औरों के सामने आप बात नहीं कर सकते हैं, कुछ you know बहुत ज़्यादा सुपरफिशियल डिस्कशन है या कुछ बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ है जो कि आप शेयर नहीं कर सकते औरों के साथ में।
पुअर वेंटिलेशन की प्रॉब्लम है वहाँ पर, आ, हवा इतना नहीं है, oxygen you know breathe in breathe out करने में प्रॉब्लम हो रहा हो, तो वो आपका इन्वायरमेंटल बैरियर हो सकता है। लैंग्वेज बैरियर आपको देखने को मिलता है। Language barrier in the sense, मान लीजिए कोई स्पेन का है और आप इंडिया से हैं, अब आप उससे हिंदी में बात कर रहे हैं तो वो आपकी बात को नहीं समझ पाएगा, या फिर वो अपनी स्पेनिश में बात कर रहा है तो आप उसकी बात को नहीं समझ पाएंगे अनलेस आपको वो लैंग्वेज आती है। सो वो हो जाता है आपका लैंग्वेज बैरियर। इसके अलावा रॉन्ग चॉइस ऑफ मीडियम दोस्तों एक बैरियर हो सकता है, यानी कि आप मान लीजिए टेलीफोन पे बात कर रहे हैं लेकिन वहाँ पर जो है सिग्नल इतने अच्छे नहीं है, नेटवर्क इतने अच्छे नहीं है, तो आप जो है अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, तो ये भी आपका एक रॉन्ग चॉइस ऑफ मीडियम का एक कहीं ना कहीं एग्जाम्पल हो जाएगा कम्युनिकेशन बैरियर में। ऐसे ही कल्चरल बैरियर होते हैं दोस्तों। कल्चरल बैरियर में क्या होता है, आप अलग कल्चर के हैं, दूसरा अलग कल्चर का है, और अपने कल्चर्स के चलते आप एक दूसरे को अच्छे से you know अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, because आपके जो कल्चर्स हैं वो डिफरेंट हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई मणिपुर का रहने वाला है, आप यहाँ के रहने वाले हैं, मान लीजिए एमपी से आप रहने वाले हैं, तो मणिपुर के जो भी पर्सन है दोस्तों कहीं ना कहीं वो अपने कल्चरल जो एनवायरनमेंट में रहा है वो उस चीज़ का आदी है, उस चीज़ का यूज टू है, यानी कि वहाँ के जो भी वर्ड्स हैं, जो उनका टोन है बोलने का, या जिस तरीके से वो बात करते हैं, हो सकता है जब वो एमपी आए या आप वहाँ मणिपुर जाते हैं तो आपको भी दोस्तों थोड़ा सा हेजिटेशन हो या आपको थोड़ी परेशानी हो बात करने में, ऑल्दो हिंदी ही आप बोलोगे बट कहीं ना कहीं वो आपके सामने प्रॉब्लम आता है। सो वो आता है कल्चरल बैरियर के चलते। इसी में एक हो जाता है दोस्तों आपका इमोशनल बैरियर, ठीक है। इमोशनल बैरियर क्या होता है, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल रहते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर और आप डिस्कस नहीं करना चाहते हैं उस टॉपिक को, क्योंकि वो जो टॉपिक है आप बोल सकते हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, या ऐसा टॉपिक है जो कि कहीं ना कहीं आपको you know mentally परेशान करता है, या बहुत ज़्यादा आप बोल सकते हैं सेंसिटिव टॉपिक है, आप उसे डिस्कस नहीं करना चाहते हैं, तो वो एक इमोशनल बैरियर भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा परसेप्शन का बैरियर आ जाता है। परसेप्शन का बैरियर, जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों ने एक इमेज देखा होगा जहाँ पर आ, छः नंबर लिखा होता है और उसको दो लोग देख रहे होते हैं राइट और लेफ्ट से, यानी कि एक आपका साउथ में होता है, दूसरा वेस्ट में होता है। तो एक उसको देखता है तो उसे वो छः नंबर दिखाई देता है, दूसरा उसे देखता है तो उसे वो नौ नंबर दिखाई देता है। तो ये क्या होता है, परसेप्शन का बैरियर होता है। तो आपको लगता है कि ये चीज़ सही है, दूसरे व्यक्ति को लगता है ये चीज़ सही है, और दोनों अपनी अपनी बात को लेकर बैठे रहते हैं और वहाँ पर फिर आप कम्युनिकेट नहीं करते हैं एक दूसरे से, क्योंकि आप दोनों को ही लगता है कि मैं सही हूँ, ठीक है। तो वो <coughs> सॉरी, तो वो आपका हो जाता है परसेप्शन बैरियर, ठीक है। इसके साथ, इसके अलावा लास्ट में दोस्तों आपको साइकोलॉजिकल बैरियर देखने को मिलता है, यानी कि आ, कुछ माइंडसेट आपका ऐसा बना हुआ है कि आप नहीं करना चाहते हैं कम्युनिकेट, या अक्सर हम देखने को मिलते हैं कुछ लोग जो you know trauma में चले जाते हैं या बहुत ही कुछ सीरियस उनके साथ में हो जाता है, डिप्रेशन में होते हैं, तो वो कहीं ना कहीं उनका मेंटल स्टेट इस लेवल पे पहुंच गया होता है कि वो कम्युनिकेट करना नहीं चाहते हैं या करते नहीं हैं या कर नहीं पाते हैं, जो भी आप उसको कह सकते हैं, तो वो साइकोलॉजिकल बैरियर आ जाता है जो कि कम्युनिकेशन को कहीं ना कहीं इंटरप्ट करने का काम करता है। तो ये दोस्तों आपको कुछ बैरियर देखने को मिलते हैं जब आप कम्युनिकेशन की बात करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों थेराप्यूटिक कम्युनिकेशन टेक्निक्स की, यानी कम्युनिकेशन टेक्निक्स का यूज़ करके कैसे आप ट्रीटमेंट को ईजी बना सकते हैं। तो सबसे पहले जो टॉपिक है या जो आप कहें पॉइंट है वो है यूजिंग साइलेंस। कई बार क्या होता है दोस्तों, कुछ ना बोलना सबसे अच्छा ट्रीटमेंट का ऑप्शन होता है, ठीक है। इंस्टेड ऑफ मान लीजिए एक पेशेंट है, उसको आप समझा रहे हैं कि ये दवाई आपको खानी ही खानी है और वो खाने से मना कर रहा है, तो इंस्टेड कि आप उसको you know उससे क्वारल करें, उसके साथ में आप लड़ाई लड़ें या झगड़ा करें, आपको शांत हो जाना चाहिए फॉर सम टाइम। अगर ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल शांत हो जाएं, उससे बोले ना, दवाई को कहें ना, बट उस टाइम पर आपको शांत हो जाना चाहिए। It means using silence, आपको वहाँ पर साइलेंस का यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक्सेप्टिंग, ठीक है, इन केस अगर पेशेंट कह रहा है कि मैं मान लीजिए जो मेडिकेशन है वो लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है, या आप बोलें वो सॉलिड फॉर्म में है, वो कह रहा है कि मैं सॉलिड फॉर्म में इसे नहीं लेना चाहता हूँ, तो उससे लड़ने के बजाय आप उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लीजिए और देखिए कि क्या कुछ और ऑप्शन हो सकते हैं जो कि मैं प्रोवाइड कर सकती हूँ सॉलिड फॉर्म के अलावा, तो वो होता है उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेना, ठीक है। इसके अलावा give, giving recognition, recognition in the sense दोस्तों आपको वहाँ पर पहचान देनी होती है पेशेंट की जो भी डिमांड है या पेशेंट जो भी बात को कहना चाह रहा है, तो क्या आप उस बात को समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं, तो वो उस चीज़ को आपको रिकग्नाइज़ करना ज़रूरी होता है, ठीक है। जब तक आप रिकग्नाइज़ नहीं करेंगे पेशेंट आपको अच्छे से आ, अपनी परेशानी नहीं बता पाएगा या फिर अपने you know जो भी प्रॉब्लम वो फेस कर रहा है वो डिस्कस नहीं कर पाएगा। इसके अलावा ऑफरिंग सेल्फ, ऑफरिंग सेल्फ का यहाँ पर मतलब है कि आप रेडी हैं पेशेंट की हेल्प करने के लिए, या आप सिर्फ बस अपना वहाँ पर जा रहे हैं और आपने बस you know दवाई दिया और वहाँ से फिर चुपचाप आप चले गए। तो ये होता है कि क्या पेशेंट जब आपको बुला रहा है तो क्या आप वहाँ पर रेडी हो रहे हैं उसकी हेल्प करने के लिए या नहीं, तो वो होता है ऑफरिंग सेल्फ, यानी कि आप वहाँ मौजूद होते हैं जब पेशेंट को रिक्वायरमेंट होता है। इसके अलावा गिविंग ब्रॉड ओपनिंग्स, ठीक है, गिविंग ब्रॉड ओपनिंग्स क्या होता है दोस्तों, वहाँ पर आप पूरी अपॉर्चुनिटी देते हैं पेशेंट को कि वो कुछ भी मतलब ओपनली अपनी परेशानी को आपसे शेयर कर पाए विदाउट एनी फेयर। कई बार क्या होता है, कई पेशेंट दोस्तों you know कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं ट्रोमेटिक पेशेंट होते हैं या फिर कहीं ना कहीं वो डिप्रेशन से गुजर रहे होते हैं, साइकोलॉजिकल वहाँ पर इश्यूज होते हैं उनके साथ में। तो जब आप उन्हें एक ऐसा एनवायरनमेंट देते हैं, ऐसा कंफर्ट देते हैं कि वो आपको you know वहाँ पर बेटर फील करें और आपसे अपनी इन्फॉर्मेशन को या जो भी उनके साथ में हुआ है उसको शेयर कर पाएँ, तो कहीं ना कहीं वो होता है आपका गिविंग ब्रॉड ओपनिंग। इसके अलावा never be judgmental. Never be judgmental क्या होता है, अगर पेशेंट मान लीजिए आपको कुछ भी बता रहा है, उसके साथ में कुछ ट्रॉमा हुआ, उसने आपको बताया कि ये ये मेरे साथ में हुआ है, तो आपको उसे जज नहीं करना है सबसे पहले, ठीक है। आपको एक परसेप्शन नहीं बनाना है उस पेशेंट को लेके कि अच्छा ये पेशेंट तो ऐसा है, इसकी गलती थी या इस पेशेंट ने ऐसा कर दिया, तो वो क्या होता है, आप अपना एक जजमेंट बना रहे हो, एक परसेप्शन बना रहे हो उस पेशेंट को लेके, ऑल्दो ये आपका काम नहीं है, आपको सिर्फ उस पेशेंट को बेटर फील कराना है। कई बार क्या होता है, साइकोलॉजिकल भी साइकोलॉजिकली भी दोस्तों पेशेंट को आप बेटर फील करा सकते हैं। कई बार पेशेंट को मेडिकेशन की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती है जितना कि उन्हें साइकोलॉजिकल हेल्प की रिक्वायरमेंट होती है। तो जब भी पेशेंट आपसे कुछ शेयर करते हैं या उन्हें कुछ प्रॉब्लम हो किसी भी तरीके का जो कि you know publicly share नहीं कर सकते हैं आप, या वो पब्लिकली शेयर नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको उन्हें जज नहीं करना है। एंड लास्ट में दोस्तों आपको एक्टिवली सुनना है जब भी पेशेंट आपको कुछ बता रहे हों, इंस्टेड ऑफ आप उनकी बात को काटें, उनकी बात को आप अच्छे से सुनिए, जिससे कि उन्हें भी लगे कि आप अच्छे लिसनर हो और आप उनकी केयर करते हैं, ठीक है। ऐसी कुछ और पॉइंट भी दोस्तों हैं, जैसे कि सीकिंग क्लैरिफिकेशन। क्लैरिफिकेशन आपको देखना चाहिए, पेशेंट की बात को समझना चाहिए और क्लैरिफाई करना चाहिए कि पेशेंट एक्चुअली क्या कहना चाह रहा है या पेशेंट की क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। तो अनलेस जब तक कि अनटिल दोस्तों जब तक आप उस चीज़ को क्लियर ना कर लें कि पेशेंट का पॉइंट क्या है, आपको कहीं ना कहीं क्लैरिफिकेशन वहाँ पर देखना चाहिए या ये समझने की कोशिश करना चाहिए कि पेशेंट का एक्चुअली मीनिंग यही है जो पेशेंट कह रहा है या मैं कुछ और समझ रहा हूँ, ठीक है। ऑब्जर्वेशन करना चाहिए। ऑब्जर्वेशन वैसे भी हम करते हैं, ठीक है। पेशेंट की कंडीशन में हम उसको ऑब्जर्व करते हैं कि ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन के दौरान हम ये चेक करते हैं कि पेशेंट की कंडीशन बेटर हो रही है या और ज़्यादा डिटीरियरेट हो रही है, तो वो ऑब्जर्वेशन आपका कम्युनिकेशन में भी आ जाता है, ठीक है। उसके अलावा एनकरेजिंग कंपैरिजन, यानी कि एनकरेज आपको करना चाहिए पेशेंट को, चाहे वो दवाई खाने के लिए हो, चाहे वो you know आ, कोई एक्सरसाइज करने के लिए हो, वो हेल्दी डाइट लेने के लिए हो, तो वो एनकरेज आपको करना चाहिए। एनकरेजिंग डिस्क्रिप्शन ऑफ परसेप्शन, ठीक है, अपने परसेप्शन को, उनका जो परसेप्शन है उसको आपको वहाँ पर एनकरेज करना चाहिए। समराइज़ करना चाहिए चीज़ों को, यानी कि मान लीजिए आप उनको कोई दवाई दे के गए और आपने बस दवाई दे दिया, आपने बोल दिया कि आपको ये दवाई खानी है इतनी इतनी देर में, बट कई बार क्या होता है वो इन्फॉर्मेशन पूरा नहीं होता है, तो आपको पूरा टॉपिक को यानी जो मेडिकेशन है उसको समराइज़ आपको करना होता है कि ये मेडिसिन आपको इतनी देर में खानी है, इस मेडिसिन को लेने के लिए आपको ये डाइट लेना होगा पहले, या आपको वाटर के साथ में लेना है, ल्यूक वार्म वाटर के साथ में लेना है, दवाई लेने से पहले क्या करना है, दवाई लेने के बाद क्या करना है, तो आपको वो सारा सिचुएशन समराइज़ करना होता है। और उसके अलावा दोस्तों रिफ्लेक्टिंग, आपको रिफ्लेक्ट करना होता है जो भी आप वहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे हैं।
डाउट अगर आपको किसी भी तरीके का दिख रहा है पेशेंट से संबंधित तो आप वहाँ पर उसको बताइए, ठीक है, कि ये चीज़ जो है ये ऐसे नहीं होनी चाहिए या ये चीज़ कहीं ना कहीं आप ठीक नहीं कर रहे हैं, इसको आपको ऐसे करना चाहिए। तो वहाँ पर जो भी डाउट आपको दिख रहा हो उसको आपको वहाँ पर बताना चाहिए, इंस्टेड ऑफ आपने देखा और उसको नज़रअंदाज कर दिया। फोकस करना चाहिए हर चीज़ के ऊपर जो भी पेशेंट की मूवमेंट्स हैं। उसके अलावा होप और ह्यूमर वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर पेशेंट परेशान है, उसके आसपास में कोई फैमिली मेम्बर नहीं है, तो आपको पेशेंट को ये कहीं ना कहीं एक मैसेज देना चाहिए कि आप जल्दी ठीक हो जाएंगे, ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर आपको जोक्स अच्छे आते हैं तो वहाँ पर आप एक दो जोक भी कर सकते हैं जिससे कि पेशेंट का जो माइंड है वो लाइट हो जाए। तो ये चीज़ें तो कहीं ना कहीं आपको डेवलप करनी होती हैं ह्यूमर को, बट ह्यूमर और होप दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होते हैं जब आप किसी को ट्रीटमेंट या केयर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। उसके अलावा दोस्तों जब भी आप कम्युनिकेशन में हो किसी भी पेशेंट के साथ में तो हमेशा इंटरेस्ट को आपको शो करना चाहिए। कैसे शो कर सकते हैं आप, जैसे कि आप जब भी पेशेंट आपको कुछ बता रहे हैं तो आप हूँ का यूज़ कर सकते हैं। It means आप सुन रहे हैं। ओके आपका रिएक्शन हो सकता है या आपका रिएक्शन हो सकता है, हिंदी में बात करें तो ठीक है या फिर बिल्कुल, जी हाँ। तो इस तरह के रिएक्शन जो है दोस्तों वो कहीं ना कहीं आ, सामने वाले व्यक्ति को ये फील कराते हैं कि आप उनकी बात को सुन रहे हैं और बहुत ध्यान से सुन रहे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं उनका कॉन्फिडेंस जो है वो बढ़ता है और उनका जो फेथ है आपके अंदर, यानी ये जो केयर प्रोवाइडर के तौर पर उनका जो फेथ है आप में, वो भी कहीं ना कहीं ग्रो करता है। तो हमेशा आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो आपको कुछ बता रहे हैं, आप अपने उधर देख रहे हैं या बस सुन रहे हैं और कुछ रिस्पॉन्स भी नहीं दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, जब भी आप कम्युनिकेट करें। उसके अलावा पेशेंट कुछ बता रहे हो तो उन्हें इंटरप्ट करने से आप बचें, ठीक है, बीच में काटने से बचें। आपको ये नहीं बोलना है नहीं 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 ऐसा नहीं होता है, आप ये गलत बोल रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से आपको नहीं करना है, उनको कंप्लीट करने दीजिए। आपको लगता है कि ये पेशेंट की बात कहीं ना कहीं इस तरह से नहीं होनी चाहिए तो फिर आप, जैसा हमने पॉइंट नंबर वन में बात करी वॉइसिंग डाउट, तो वहाँ पर आप अपनी आवाज़ को उठा सकते हैं, यानी कि आप बता सकते हैं कि ये चीज़ जो है सर आपको ये ऐसे करने की ज़रूरत है या मैम आपको ये ऐसे करने की ज़रूरत है। अब दोस्तों इसी में आ जाता है थेराप्यूटिक कम्युनिकेशन में कि इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए नर्स को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो नीड बेस्ड, ठीक है, नीड बेस्ड कम्युनिकेशन होना चाहिए, टारगेट ग्रुप ओरिएंटेड होना चाहिए, सिंपल, क्लियर और अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में होना चाहिए, ठीक है। तो जब आप कम्युनिकेट कर रहे हैं पेशेंट से तो उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, किस बेसिस पे आप उससे कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है, कम्युनिकेट करने की वजह क्या है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए पेशेंट ने जो है वो आपका वो डाइट नहीं लिया जो डाइट उसे लेना चाहिए था, तो आप उससे कम्युनिकेट किस पॉइंट पे गए, आप उससे कम्युनिकेट करने गए नीड बेस पे कि आपने जो है आपको जो डाइट बताया गया था वो डाइट आपने अभी तक नहीं लिया है, अगर आप ये डाइट नहीं लोगे तो ये ये फिर आगे आगे प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो वो क्या है, आपका नीड बेस्ड कम्युनिकेशन है। या किसी पेशेंट ने मान लीजिए ऑपरेशन से पहले दोस्तों प्री ऑपरेटिव जो एक्शन होते हैं वो नहीं लिया या किसी नर्स ने नहीं बताया, तो वहाँ पर आप उनको बताने गए कि आपको ऑपरेशन से पहले ये ये जो है स्टेप्स लेने की ज़रूरत है या ये ये आपको करने की ज़रूरत है, तो वो एक हो गया आपका नीड बेस्ड कम्युनिकेशन। अब टारगेट ग्रुप ओरिएंटेड क्या होता है, तो आप किस ग्रुप को टारगेट कर रहे हैं, यानी कि जो उनका ग्रुप है दोस्तों नर्सिंग का, सॉरी जो केयर है दोस्तों वहाँ पर उनका ग्रुप ओरिएंटेड क्या है, ग्रुप ग्रुप ओरिएंटेशन क्या है, किस ग्रुप के लोगों से आप डिस्कस कर रहे हैं वो आपको वहाँ पर देखना होगा। और आपका दोस्तों जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ही सिंपल क्लियर लैंग्वेज में होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आ, इंडिया में क्योंकि जैसा आप जानते हैं डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, तो कई बार ऐसा होता है कि कहीं बाहर से कोई पेशेंट आए हैं जो कि आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसको नहीं समझते हैं, तो आपको कोशिश करनी चाहिए जो लैंग्वेज आप जानते हैं और जो वो लैंग्वेज जानते हैं उसमें आप बहुत ही सिंपल और क्लियरली उन्हें बातों को बताएं। फॉर एग्जांपल कोई व्यक्ति मान लीजिए साउथ से है, उन्हें हिंदी नहीं आती है, उन्हें इंग्लिश आती है, तो आप सिंपल इंग्लिश के वर्ड में उनको समझाने की कोशिश कीजिए कि आपको ये ऐसे करना है और आपको ये प्रोसेस को फॉलो करना है। तो आपका मैसेज हमेशा क्लियर होना चाहिए और अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, ठीक है। अब ह्यूमन बिहेवियर आ जाता है दोस्तों, हमारा अगला टॉपिक है ह्यूमन बिहेवियर। ह्यूमन बिहेवियर क्या होते हैं दोस्तों? ह्यूमन बिहेवियर जो है दोस्तों वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कई सारे हेल्थ प्रॉब्लम के लिए। उसके अलावा दोस्तों कई बार सोल्यूशन भी होते हैं हेल्थ प्रॉब्लम के। ह्यूमन बिहेवियर दोस्तों एक ऑब्जर्वेबल एक्शन होता है किसी भी इंडिविजुअल का। अक्सर दोस्तों जब हम बात करते हैं रिएक्शन टू स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस या फिर स्टिमुली, तो ह्यूमन बिहेवियर दोस्तों एक एक्शन होता है अक्सर किसी भी चीज़ के रिएक्शन में या फिर किसी सर्कमस्टांसेस के या फिर किसी स्टिमुली के, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है, एक साइंटिफिक स्टडी होती है ह्यूमैनिटी की और ह्यूमन बिहेवियर की। तो ह्यूमन बिहेवियर की दोस्तों जो स्टडी होती है उसको हम बोलते हैं एंथ्रोपोलॉजी। इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं या आप इसको मार्क कर सकते हैं, ये कहीं ना कहीं आपको क्वेश्चंस में देखने को मिल सकता है कि ह्यूमन बिहेवियर की जो स्टडी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं एंथ्रोपोलॉजी। फैक्टर क्या होते हैं दोस्तों जो ह्यूमन बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं? तो जेनेटिक्स हो सकता है, सोशल नॉर्म्स हो सकते हैं, नॉलेज, एटीट्यूड, सेल्फ इमेज हो सकती है, perceived risk, self efficacy, culture या फिर इमोशंस। तो ये दोस्तों कुछ फैक्टर हैं जो कि ह्यूमन बिहेवियर को अफेक्ट कर सकते हैं। अफेक्ट करने का इन द सेंस है दोस्तों उसमें चेंजेस ला सकते हैं या उसे बदल सकते हैं बिहेवियर को। तो ये फैक्टर, जेनेटिक फैक्टर जो है दोस्तों वो इंसान के व्यवहार को बदल सकते हैं। सोशल नॉर्म्स उसके व्यवहार को बदल सकती हैं, हो सकता है सोशली लोग उसको एक्सेप्ट ना कर रहे हों, ठीक है। या नॉलेज, एक व्यक्ति की नॉलेज क्या है, हो सकता है उसको इतनी नॉलेज ना हो चीज़ों की, तो वो भी उसके व्यवहार को बदल सकते हैं। एटीट्यूड क्या है लोगों का उसकी तरफ या उसका लोगों की तरफ, तो वो भी उसके व्यवहार को बदल सकता है, ठीक है, अफेक्ट कर सकता है। बदलने से हमारा मतलब अफेक्ट करने से है ऑन नेगेटिव साइड।
खुद की इमेज क्या हो सकता है, वो खुद की you know self image कहीं ना कहीं उसकी ना हो, या वो खुद की इमेज को बहुत ही नीचे देखता हो, या इस तरीके से जो आपको देखने को मिलते हैं क्रिमिनल्स, जैसे क्रिमिनल्स के साथ में हम क्या देखते हैं, सेल्फ इमेज कहीं ना कहीं उनका बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है, जिसके चलते वो क्राइम कर देते हैं या you know society में कुछ ऐसे एक्शन ले लेते हैं जो कि अनएक्सेप्टेबल होते हैं। परसीव्ड रिस्क हो सकता है, सेल्फ एफिकेसी हो सकता है, कल्चर, ठीक है, कल्चरल चेंजेस हो सकते हैं दोस्तों। हो सकता है एक व्यक्ति जो है वो एक दूसरे कल्चर से है और यहाँ पर जहाँ वो रह रहा है वहाँ कोई और कल्चर फॉलो हो रहा है, तो वो कल्चर उसको समझ में ना आ रहा हो, या वो कल्चर के जो तौर तरीके हैं वो उसको समझ में ना आ रहे हों, तो ये भी एक अफेक्टिंग बिहेवियर हो सकता है, फैक्टर हो सकता है ह्यूमन बिहेवियर में, ठीक है। और इमोशंस भी दोस्तों यहाँ पर कहीं ना कहीं एक अफेक्टिंग फैक्टर हो सकते हैं। हेल्थ बिलीफ मॉडल क्या होता है दोस्तों, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होते हैं हेल्थ बिलीफ मॉडल के, उनमें क्या क्या शामिल होता है। Perceived susceptibility, perceived severity, perceived benefits, perceived barriers, ease to action और सेल्फ एफिकेसी, ठीक है। हेल्थ बिलीफ मॉडल दोस्तों क्या होते हैं, जैसे परसीव्ड ससेप्टिबिलिटी, आप कितनी जल्दी उस चीज़ को समझ ले रहे हैं, ससेप्टिबिलिटी को कितनी जल्दी परसीव कर रहे हैं आप, यानी कि कितनी जल्दी आप पता लगा लेते हैं कि कुछ ना कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम होने वाला है या पेशेंट जो है वो रिस्क पर है। कितनी जल्दी आप उसकी सिवियरिटी के बारे में पता लगा लेते हैं, कितनी जल्दी आप आ, जो ट्रीटमेंट दिया जा रहा है उसके बेनिफिट्स के बारे में पता लगा लेते हैं, कितनी जल्दी आप बैरियर्स के बारे में पता लगा लेते हैं कि जो यहाँ पर है बैरियर्स आ रहे हैं या रुकावटें आ रही हैं, कितनी जल्दी आप बात को सुन के उसके ऊपर एक्शन ले लेते हैं, और कितनी आपके अंदर सेल्फ एफिकेसी है, यानी आप कितने रेडी हैं एक्शन लेने के लिए। तो ये दोस्तों आपके हो जाते हैं बहुत important point health belief model के, जो कि एक नर्स के तौर पर आपके अंदर होने चाहिए। अब हेल्थ बिलीफ मॉडल में दोस्तों अगर हम इन सभी पॉइंट को देखें तो इनकी डेफिनेशन वाइज तो अब पहले समझते हैं। जैसे परसीव्ड ससेप्टिबिलिटी क्या हो गया, one's opinions of chances of getting a condition, ठीक है, आप क्या इमेजिन करते हैं, आपके क्या ओपिनियन है अगर आपको एक कंडीशन दी जाती है तो उस कंडीशन में आप कैसे डील करोगे, ठीक है। अब परसीव्ड सिवियरिटी की अगर हम बात करें, one's opinion of how serious a condition and its consequences are, यानी कि एक जो कंडीशन है दोस्तों वो कितनी ज़्यादा सीरियस है और उसके क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, ठीक है। परसीव्ड बेनिफिट क्या होता है, किसी एक का आपका क्या बिलीफ है इन द एफिकेसी, यानी आ, किसी काम को करने के आप कितने अच्छे से उसे कर सकते हैं, एडवाइस एक्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों, और कितना रिस्क जो है आप उसको कम कर सकते हैं या फिर जो सीरियसनेस है उसको कहीं ना कहीं कम कर सकते हैं एक्शन लेकर।
ऐसी परसीव्ड बैरियर की दोस्तों अगर हम बात करें तो आपका क्या ओपिनियन है टेंजिबल और साइकोलॉजिकल कॉस्ट को लेकर, जो भी एडवाइज्ड एक्शन आपको बताया गया है, ठीक है। क्यूज टू एक्शन यानी कि स्ट्रेटजीज टू एक्टिवेट रेडीनेस, आप कितनी जल्दी रेडी हो जाते हैं, ठीक है, तो वो हो जाता है आपका क्यूज टू एक्शन। अब एप्लीकेशन की अगर आप बात करें, फॉर एग्जांपल जैसे परसीव्ड ससेप्टिबिलिटी की आप बात करें तो डिफाइंड पॉपुलेशन अगर किसी रिस्क पर है तो रिस्क लेवल क्या है, पर्सनलाइज रिस्क बेस्ड क्या है दोस्तों किसी भी पर्सन के फीचर का या बिहेवियर का, या फिर जो हाइटेंड परसीव्ड ससेप्टिबिलिटी है दोस्तों अगर वो बहुत ज़्यादा लो है तो आपको क्या करना होगा, ठीक है। परसीव्ड सिवियरिटी की बात करें तो दोस्तों स्पेसिफाई करना होता है आपको कॉन्सिक्वेंसेस को रिस्क के साथ ही साथ कंडीशन को। परसीव्ड बेनिफिट की बात करें तो डिफाइन करना होता है एक एक्शन को दोस्तों कि आप कैसे लोगे, कहाँ पर लोगे, कब लोगे। क्लैरिफाई करना होता है आपको पॉजिटिव इफेक्ट को जो कि किए जा सकते हैं, जो कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। परसीव्ड बैरियर की अगर हम बात करें तो दोस्तों आपको आइडेंटिफाई करना होता है और रिड्यूस करना होता है बैरियर्स को। कैसे करना होता है, रीअश्योरेंस के थ्रू, इंसेंटिव के थ्रू या फिर असिस्टेंस के थ्रू। क्यूज टू एक्शन की अगर हम बात करें तो प्रोवाइड आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना होता है, आप कैसे करोगे, अवेयरनेस आपको देनी होती है औरों को। इसके अलावा आपको रिमाइंडर्स देने होते हैं कि आपको किस तरह से इस टास्क को परफॉर्म करना है। तो इस तरह से दोस्तों आपने देखा हेल्थ बिलीफ मॉडल में ये सारी चीज़ें कैसे काम करती हैं, इनके मीनिंग क्या होते हैं। अब हेल्थ बिलीफ मॉडल में ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों। अब एक नर्स जो है दोस्तों कैसे इन्फ्लुएंस कर सकती है किसी भी पर्सन का बिहेवियर, तो दोस्तों वो उन्हें सपोर्ट दे सकते हैं, जैसे कि उन्हें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, उन्हें इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। इन्फॉर्मेशन के तौर पर उन्हें एडवाइस, अवेयरनेस, एजुकेट कर सकते हैं, उन्हें बता सकते हैं, इंस्पायर कर सकते हैं। लेजिस्लेशन के बारे में उन्हें बता सकते हैं, जैसे कैसे उन्हें रेगुलेट करना है, कैसे इन्फोर्स करना है पुलिस को, ठीक है, पुलिस के साथ में कैसे कोऑपरेट करना है। डिज़ाइन के तौर पर दोस्तों एनवायरनमेंट को तैयार करना और फिजिकल कॉन्टेक्स्ट को बनाना, तो ये दोस्तों हेल्थ बिलीफ मॉडल के कहीं ना कहीं पार्ट होते हैं जो कि एक नर्स कहीं ना कहीं अप्लाई कर सकती है किसी के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करने के लिए। स्टेप्स क्या होते हैं दोस्तों बिहेवियर चेंज के लिए, तो दोस्तों बिहेवियर चेंज जो है वो लैक ऑफ नॉलेज से <coughs> गेन जब आप नॉलेज को करते हैं उसकी तरफ बढ़ता है, ठीक है। तो नॉलेज में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर नए बिहेवियर आप वहाँ पर डालते हैं, अंडरस्टैंडिंग डालते हैं कि उसका मीनिंग क्या है। उसके अलावा अप्रूवल आप देखते हैं, अप्रूवल क्या होता है, एक्सेप्टेंस बाय अ पर्सन या फिर by discussion with friends, family and colleague, ठीक है, उस चीज़ को कैसे वो एक्सेप्ट करता है। अप्रूवल क्या होता है, एक्सेप्टेंस बाय पर्सन By discussion with friends, family and colleague, ठीक है, वो सेम चीज़ हो गया। ओके, प्रैक्टिस यहाँ पर आप देखते हैं, कॉन्टैक्ट विद इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर, ठीक है, आप कॉन्टैक्ट करते हैं इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर के साथ में, कोशिश करते हैं नए बिहेवियर को और उसके साथ में आप बने रहें, इस चीज़ के भी, इस चीज़ पर भी आप फोकस डालते हैं। उसके अलावा दोस्तों प्रैक्टिस आपको देखने को मिल जाता है, आप कॉन्टैक्ट करते हैं इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर के साथ में, साथ ही साथ आप कोशिश करते हैं नए बिहेवियर को और ओके ये रिपीट हो गया, ठीक है। तो ये आपको दोस्तों स्टेप्स देखने को मिल जाते हैं जब आप बात करते हैं बिहेवियर चेंज के बारे में। अब क्या क्या टेक्निक्स होते हैं बिहेवियर चेंज के, तो दोस्तों मोटिवेशन होता है, रीइंफोर्समेंट होता है, ठीक है, एजुकेशन होता है, इंफॉर्मेशन होता है और होता है सोशल प्रेशर। तो ये दोस्तों टेक्निक आपको देखने को मिल जाती है बिहेवियर चेंज की जब आप बात करते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है Soft Skills, ठीक है। सॉफ्ट स्किल क्या होता है दोस्तों? सॉफ्ट स्किल जो होता है कम्युनिकेशन एबिलिटीज़ आपकी हो सकती हैं, लैंग्वेज हो सकता है, पर्सनल हैबिट हो सकती हैं आपकी, कॉग्निटिव या फिर इमोशनल एम्पैथी हो सकती है, टाइम मैनेजमेंट हो सकता है, लीडरशिप हो सकती है, टीम वर्क हो सकता है। इसके अलावा और भी दोस्तों आपको कई सारे सॉफ्ट स्किल देखने को मिलते हैं। अगर हम दोस्तों आ, सॉफ्ट स्किल के लिस्ट की बात करें दोस्तों, क्या क्या लिस्ट होते हैं सॉफ्ट स्किल के, तो जैसे दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर, सॉफ्ट स्किल में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, एम्पैथी आ जाता है, कोचिंग और मेंटरिंग आ जाता है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, मोटिवेशन लेवल क्या है आपका, नेगोशिएशन एबिलिटी आपकी कितनी अच्छी है, टाइम मैनेजमेंट कितना अच्छा है आपका, कितना क्रिएटिवली आप अपने काम को कर पाते हैं, और कम्युनिकेशन ऑब्वियसली यहाँ पर आता है। उसके साथ साथ लीडरशिप स्किल आप देख सकते हैं अपने, ठीक है। तो ये कुछ जो है दोस्तों ये सॉफ्ट स्किल का पार्ट हो जाते हैं जो कि आपको बहुत ज़रूरी आने ही चाहिए किसी भी आप अगर you know designation पर हों तो, क्योंकि कहीं ना कहीं एट टाइम आपको ज़िंदगी में, लाइफ में आपको जो है सॉफ्ट स्किल की ज़रूरत पड़ती है, चाहे आप लीडरशिप की बात करें, नेगोशिएशन की बात करें, कम्युनिकेशन की बात करें, टाइम मैनेजमेंट की बात तो दोस्तों हमें हमेशा ही पड़ती है इसकी ज़रूरत, चाहे आप स्टूडेंट लाइफ में हो, चाहे आप वर्किंग लाइफ में हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो, टाइम मैनेजमेंट हर जगह बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। अब प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग क्या होता है दोस्तों, तो एक एक्ट होता है जो कि डिफाइन करता है एक प्रॉब्लम को, डिटरमिन करता है प्रॉब्लम का कारण क्या है, आप आइडेंटिफाई करते हैं प्रॉब्लम को, प्रायोरिटाइज करते हैं और सेलेक्ट करते हैं कि किस तरह से आपको इसे ठीक करना है, ऑल्टरनेटिव ढूंढते हैं क्या क्या ऑप्शन हो सकते हैं इसके सॉल्यूशन के तौर पर, फिर बाद में दोस्तों आप उसके लिए जो सॉल्यूशन के प्लान हैं उनको आप अप्लाई करते हैं। तो ये होता है दोस्तों डेफिनेशन प्रॉब्लम सॉल्विंग का, जो कि आप तीन स्टेजेस में देख सकते हैं। तीन स्टेजेस क्या क्या होती हैं, तो पहला स्टेज होता है दोस्तों आ, प्ला डिफाइन करना दोस्तों, जो भी इशू है उसको डिफाइन करना, पता लगाना कि प्रॉब्लम क्या है, सिचुएशन को एनालाइज करना सेकंड में, और फिर होता है आपका प्रॉब्लम को डिफाइन करना, ठीक है। ये हो गया आपका स्टेज वन। स्टेज टू की अगर हम बात करें तो आप फिर आइडियाज़ जनरेट करते हैं कि कैसे आपको जो है इस प्रॉब्लम को ठीक करना है, इसका सोल्यूशन निकालना है। आप सोल्यूशन के लिए सोचते हैं, इवेल्युएट करते हैं। जब आइडिया आपको मिल जाता है तो आप उसे इवेल्युएट करते हैं, ठीक है। इवेल्युएट करने के बाद आप डिसीजन लेते हैं कि ओके मुझे ये करने की ज़रूरत है। फिर थर्ड स्टेज में दोस्तों आप डिसीजन लेने के बाद एनालाइज करते हैं कि उसका रिजल्ट क्या हुआ, उसका असर क्या पड़ा। फिर आप अपने प्लान को दोस्तों इवेल्युएट करते हैं और आप फिर से एक्शन और आइडियाज़ को दोस्तों कहीं ना कहीं आप इवेल्युएट करने का काम करते हैं। फिर लास्ट में दोस्तों आप यहाँ पर प्लान करते हैं फॉलो थ्रू, यानी कि दोस्तों जो भी आपने किया उस सब का क्या रिजल्ट निकल कर आया और उसके बाद दोस्तों उस रिजल्ट के साथ में आप क्या कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए वो रिजल्ट उतना अच्छा नहीं निकला जितना आपने सोचा था, तो अब आपको क्या करने की ज़रूरत है, तो दोस्तों आप फॉलो थ्रू लेते हैं, फिर प्लान करते हैं फॉलो थ्रू को, उसके बाद आप उसे इवेल्युएट करते हैं, यानी फिर से आप उसे असेस करने का काम करते हैं जिससे कि आप उसे और अच्छे से नेक्स्ट टाइम परफॉर्म कर सकें। तो ये तीन स्टेजेस दोस्तों आपको देखने को मिलती हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग में। अब स्टेप्स क्या होते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग के दोस्तों? सबसे पहले आपको प्रॉब्लम को डिफाइन करना होता है, यानी कि प्रॉब्लम को आपको ढूंढना होता है कि प्रॉब्लम है क्या, ठीक है। तो प्रॉब्लम यहाँ पर आप इस तरह से दोस्तों डिफाइन कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट करना होता है आपको फैक्ट और ओपिनियन में, स्पेसिफाई करना होता है अंडरलाइंग कॉज को, यानी कि कारण क्या है जिसके चलते जो प्रॉब्लम है। अवॉइड करना होता है trying to solve problem without data, यानी कि डेटा के बिना दोस्तों, यानी मान लीजिए डेटा आपके पास नहीं है, बस आपको पता चल गया प्रॉब्लम क्या है तो आप उसको सॉल्व करने लग गए। फिर उसके बाद आपको स्टेट करना होता है प्रॉब्लम को स्पेसिफिकली, यानी स्पेसिफिकली आपको बताना होता है कि ये प्रॉब्लम है। स्टेप टू में क्या करना होता है, जनरेट करने होते हैं ऑल्टरनेटिव ऑप्शन, जो कि हमने ऑलरेडी समझे। कैसे करेंगे आप, तो दोस्तों आपको पोस्टपोन करना होता है इवेल्युएटिंग को, ऑल्टरनेटिव्स को इनिशियली, यानी इनिशियली दोस्तों आपको अलग से ऑप्शन नहीं ढूंढने होते हैं, अच्छा इसके लिए मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकता हूँ, मैं ये भी कर सकता हूँ, तो ये आपको शुरू में नहीं करना होता है। सभी को आपको इन्वॉल्व करना होता है जब भी आप जनरेट करते हैं या फिर ऑल्टरनेटिव्स को ढूंढते हैं सॉल्यूशन के तौर पर, ठीक है। उसके अलावा फिर ब्रेनस्टॉर्म करना होता है अदर आइडियाज़ को, यानी कि बाद में फिर आपको अदर आइडियाज़ को ढूंढना होता है। लास्ट में दोस्तों थर्ड स्टेप में आप क्या करते हैं, इवेल्युएट करते हैं और एक ऑल्टरनेटिव को ढूंढते हैं। इवेल्युएट दोस्तों आप सभी ऑल्टरनेटिव को करते हैं बिना किसी बायोस के, ठीक है। बायोस इन द सेंस है आप अपना वहाँ पर आपका कुछ भी पर्सनल इंटरेस्ट नहीं होता है, ठीक है। आप बस दूसरे को माइंड में रखकर और एक बेटर आउटकम को माइंड में रखकर दोस्तों आप वहाँ पर इवेल्युएट करते हैं, आपका कुछ भी पर्सनल इंटरेस्ट वहाँ पर नहीं होता है।
इवेल्युएट करते समय दोस्तों आप दोनों ही आउटकम को यहाँ पर इवेल्युएट करते हैं, एक प्रूवन होता है और एक होता है पॉसिबल आउटकम, ठीक है। प्रूवन जो कि होना ही होना है, पॉसिबल जो कि हो सकता है, तो आप उसको इवेल्युएट करते हैं। उसके बाद दोस्तों आप स्टेट करते हैं सेलेक्टेड ऑल्टरनेटिव को, यानी आप बताते हैं कि हमने ये ऑप्शन चुना है जिसको आगे हम फिर कैरी फॉरवर्ड करने वाले हैं या जिसको हम फिर इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। तो ये दोस्तों आपको स्टेप फॉलो करने होते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग में। स्टेप फोर में क्या करना होता है, आपको इम्प्लीमेंट और फॉलो अप करना होता है सॉल्यूशन के ऊपर। तो प्लान करना होता है, इम्प्लीमेंट करना होता है, फीडबैक लेना होता है, एक्सेप्टेंस को लेना होता है, उसके अलावा इवेल्युएट करना होता है लॉन्ग टर्म रिजल्ट को। तो ये आपको, आपको ऑप्शन फोर में फॉलो करना होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, इतनी बात करते हैं। अगले वीडियो में दोस्तों कुछ और चैप्टर या टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जिसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे MCQs के बारे में। सो आई होप दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें, और साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then do subscribe to the channel to get more nursing entrance exam videos. Video में आप सभी दोस्तों लास्ट तक बने रहे, उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।